श्रोताओं नमस्कार। समसामयिक विषयों पर आधारित हमारे साप्ताहिक कार्यक्रम बातों बातों में के आज के अंक के साथ मैं विकल्प शुक्ला। श्रोताओं, बीते 2 अक्टूबर को देश ही नहीं बल्कि दुनिया भर में महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाई गई। बापू के व्यक्तित्व और कृतित्व को याद करते हुए साल भर अनेक आयोजन किए जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ से भी महात्मा गांधी की अनेक यादें जुड़ी हुई हैं। बापू ने दो बार छत्तीसगढ़ क्षेत्र का दौरा किया था। बापू की ये दोनों यात्राएं कब हुई थीं, इनके उद्देश्य क्या थे और इनसे जुड़े रोचक संस्मरणों को जानने के लिए आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार और चिंतक शशांक शर्मा जी। शशांक जी, आकाशवाणी के स्टूडियो में हम आपका स्वागत करते हैं।
जी नमस्कार।
शशांक जी, जैसा अभी हमने जिक्र किया कि महात्मा गांधी आजादी के आंदोलन के दौरान दो बार छत्तीसगढ़ के इस इलाके में भी आए थे, तो ये जो यात्राएं हैं वो कब कब हुई थी महात्मा गांधी जी की?
विकल्प जी, ऐसा है कि महात्मा गांधी मूल नाम तो मोहनदास करमचंद गांधी।
जी।
अगर मैं आपसे कहूं कि दो बार उनकी जो यात्रा है वो एक बार महात्मा बनने के पहले जब वे मोहनदास करमचंद गांधी थे और असहयोग आंदोलन की उन्होंने घोषणा की थी और नागपुर में एक अधिवेशन था कांग्रेस पार्टी का, जिसमें कांग्रेस पार्टी की संरचना और उनके उद्देश्य और नीतिगत एक आमूलचूल परिवर्तन होना था।
जी। जी।
उस अधिवेशन में भाग लेने कलकत्ता से गांधी जी निकलने वाले थे। उसी समय छत्तीसगढ़ में कंडेल सत्याग्रह, जो नहर के पानी को लेकर धमतरी के क्षेत्र के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ में एक आंदोलन छेड़ रखा था, तो उस आंदोलन के प्रणेता थे पंडित सुंदरलाल शर्मा। वो उस समय कलकत्ता में थे। उन्होंने गांधी जी से आग्रह किया था कि वे नागपुर जाने से पूर्व रायपुर में और कंडेल में आए तो उससे आंदोलनकारियों को बल मिलेगा, क्योंकि चंपारण में जिस तरह की लड़ाई उन्होंने लड़ी थी उसकी भी लगभग प्रकृति ऐसी ही थी कि राजकुमार शुक्ल उनको कलकत्ता से लेकर चंपारण गए थे और उसका प्रभाव देखने को मिला था कि चंपारण के किसानों की जो व्यवस्था थी नील उगाने की, उसको अंग्रेजों ने गांधी जी के आने के कारण ही उस प्रभाव में वापस ले लिया था।
जी। जी।
तो आंदोलनकारियों को लगा था कि गांधी के आने से कंडेल सत्याग्रह पर असर पड़ेगा और ऐसा हुआ भी।
जी।
जैसे ही अधिकारियों को यह पता चला कि गांधी जो है वो कंडेल सत्याग्रह में आ रहे हैं, उन्होंने एक दिन पहले ही कंडेल सत्याग्रह के जितनी मांगे थी आंदोलनकारियों की वो मांगे मान ली और कंडेल सत्याग्रह समाप्त हो गया। तो गांधी का जो पहला छत्तीसगढ़ प्रवास है वो केवल रायपुर तक सीमित था।
जी।
और एक बड़ी बात यह है कि इस बड़ी घटना को लेकर, क्योंकि उस समय मैंने कहा कि गांधी अभी महात्मा गांधी नहीं बने थे, अभी मोहनदास करमचंद गांधी थे, तो इसका कहीं पर विस्तार से कोई जिक्र मिलता नहीं है।
अच्छा। जी। जी।
पंडित रविशंकर शुक्ल या पंडित सुंदरलाल शर्मा ये बहुत अच्छे लेखक भी थे, सब चीजों को लिखते थे, लेकिन लिखित में कहीं मिला नहीं है।
जी।
फिर भी इतिहास में हम इसको गांधी जी का प्रथम प्रवास मानते हैं। जैसे उनको पता चला कि कंडेल सत्याग्रह समाप्त हो चुका है तो यहाँ से वो सीधे नागपुर चले गए।
जी। अपने पहले प्रवास के दौरान महात्मा गांधी यहाँ रायपुर में जो ब्राह्मण पारा में आनंद वाचनालय है, वहां भी गए थे और उन्होंने महिलाओं को भी संबोधित किया था, इसके बारे में भी थोड़ा सा बताइएगा।
जी देखिए, गांधी जी की एक सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि गांधी जी को हम जिस प्रकार से एक स्वाधीनता सेनानी मानते हैं, आजादी दिलाने के प्रणेता मानते हैं, मैं उससे अधिक गांधी को भारत के अंदर में एक राजनीतिक जागरूकता पैदा करने वाला महापुरुष मानता हूं कि भारत के अंदर में हम राजनीति से इस कदर दूर हो चुके थे क्योंकि पहले एक राजसत्तात्मक प्रणाली थी लेकिन अंग्रेज जो भी व्यवस्था लेकर आए उसमें एक लोकतंत्र की व्यवस्था उसमें निहित थी।
जी। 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 जी।
तो जब भारत स्वतंत्र होना था और उसमें लोकतांत्रिक व्यवस्था लागू होनी थी तो भारत का जब तक अंतिम व्यक्ति जब तक राजनीतिक व्यवस्था से जुड़ेगा नहीं, हर श्रेणी का, हर जाति का, हर वर्ग का, गांव का, शहर का, व्यापारी, छात्र, महिला, पुरुष, हर कोई जब तक इस आंदोलन से जुड़ेंगे नहीं, उनकी राजनीतिक एक जागरूकता नहीं होगी, तो किसी भी देश में लोकतंत्र सफल नहीं हो सकता।
जी। जी।
तो गांधी ने जब इस बात को महसूस किया तो वो जब भी कहीं यात्रा करने जाते थे तो जो भी उनकी मुख्य सभा होती थी वो तो होती ही थी, वो विशेष तौर पर महिलाओं के साथ बैठते थे, उनको राजनीतिक रूप से जागृत करते थे, उनको चरखे को लेकर उनके अंदर में एक उत्साह पैदा करते थे, उनको स्वावलंबी होने की सीख देते थे।
जी। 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 जी।
और इस तरह से गांधी जहां भी जाते थे, तो रायपुर में भी जब 1920 में आए थे, ऐसा माना गया कि आनंद समाज वाचनालय में उन्होंने कुछ महिलाओं को संबोधित किया था और उनको चरखा और स्वदेशी को लेकर प्रेरणा दी थी।
अच्छा शशांक जी, ये तो हुई गांधी जी के प्रथम प्रवास की बात। 1933 में जो उनका द्वितीय प्रवास था छत्तीसगढ़ में, वो क्यों हुआ, उसके क्या कारण थे?
विकल्प जी, ऐसा था कि 1920 में हमारे नेता जाकर उनको एक आंदोलन में उनके सहयोग के लिए हम बुलाने गए थे और इसलिए आए थे।
जी।
लेकिन 1933 में जब महात्मा गांधी छत्तीसगढ़ के दौरे पर आए थे तो वो उनकी स्वप्रेरणा से थी।
जी।
और हुआ यह था कि अंग्रेजों ने एक कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी, जिसमें उन्होंने भारत के अंदर में जो अनुसूचित जाति वर्ग के लोग हैं उनको कुछ राजनीतिक और तमाम आरक्षण देने की बात हुई थी, जैसे उन्होंने मुसलमानों को 1909 में दिया था पृथक निर्वाचन की तरह।
जी। जी। जी।
तो उससे डॉक्टर बी आर आम्बेडकर उस समय बड़े नेता थे, तो वो बड़े उत्साहित थे।
जी। जी।
लेकिन महात्मा गांधी को लगा कि यह जो निर्णय था अंग्रेजों का, यह भारत के अंदर में एक तनाव पैदा करने और समाज को तोड़ने वाला विषय है।
जी। जी।
इसलिए उन्होंने पूना में जेल में रहते हुए उन्होंने आमरण अनशन किया।
जी।
और इसके बाद डॉक्टर आम्बेडकर के साथ उनकी भेंट हुई और वहीं एक पूना समझौता हुआ।
जी। जी।
तो डॉक्टर आम्बेडकर कहते थे कि गांधी जी, आप जो अनुसूचित जातियों को ये जो महत्वपूर्ण लाभ मिल रहा है, आप उससे उसको वंचित कर रहे हैं।
जी।
तो गांधी ने उस पैक्ट में कहा था कि मैं अनुसूचित जातियों को, हरिजनों को वंचित नहीं कर रहा हूं।
जी।
सरकार जिस मकसद से और जिस उद्देश्य से ये आपके लिए दे रही है वह तो बहुत थोड़ा सा है, लेकिन इसका दूरगामी जो दुष्परिणाम है वो ज्यादा होगा। उन्होंने वादा किया था डॉक्टर आम्बेडकर से कि इसके बाद जब भी चुनाव होंगे उस समय अनुसूचित जाति वर्ग के लिए जो सीटें आरक्षित अंग्रेजों ने व्यवस्था की थी, मैं उससे दुगनी से भी ज्यादा व्यवस्था कांग्रेस पार्टी की ओर से करूंगा।
जी। जी। जी।
और उन्होंने इस वादे को निभाया भी था और उन्होंने उसी समय यह निर्णय लिया कि वो सक्रिय राजनीति से संन्यास लेकर उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से बाकायदा इस्तीफा दे दिया और उन्होंने डॉक्टर आम्बेडकर को ये वचन दिया कि वो आजीवन हरिजन उद्धार में, अछूतों के उद्धार में, जब तक देश में अछूत और गैर अछूतों के बीच में एक समानता और बराबरी नहीं हो जाएगी तब तक वो इसके लिए काम करेंगे।
जी। जी।
उसके लिए वो देशव्यापी दौरा किए थे। और विकल्प जी, आपको जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि गांधी ने जो देशव्यापी दौरा अछूतोद्धार के लिए किया था, उसकी शुरुआत ही छत्तीसगढ़ से की थी।
जी। मतलब ये सबके लिए सौभाग्य की बात है कि इस धरती पर जो है यहाँ से उन्होंने उसका शुभारंभ किया था।
जी। जी, उसका कारण भी यह था कि 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन के बाद उनका जो स्थायी निवास है वो वर्धा सेवाग्राम हो गया था।
जी। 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 जी।
तो चूंकि वर्धा से उन्होंने शुरुआत की तो वो छत्तीसगढ़ ही पहला राज्य उसके लिए पड़ता था।
जी। अच्छा शशांक जी, ये जो दूसरा दौरा था गांधी जी का 1933 में, वो कब से कब तक हुआ और इस दौरान गांधी जी कहाँ कहाँ गए थे?
विकल्प जी, ये दौरा उनका काफी लंबा था।
जी।
22 नवंबर को उनका आगमन हुआ था और 28 नवंबर को वे यहाँ से छिंदवाड़ा बालाघाट होते हुए इटारसी गए।
जी।
पांच दिन पूरा वो छत्तीसगढ़ में रहे।
यहाँ पर रहे। जी।
उनकी शुरुआत जो है दुर्ग से होती है, क्योंकि वो वर्धा राजनांदगांव होते हुए आए थे, तो दुर्ग में उन, उनका सबसे पहला कार्यक्रम था और उनकी पहली सभा भी वहीं हुई थी।
जी। जी।
वहां से फिर वे रायपुर आए थे।
जी।
रायपुर में उन्होंने फिर एक स्वदेशी मेले का, मोतीबाग जो आज है हमारा, वहां पर उन्होंने एक स्वदेशी मेले का उद्घाटन किया था।
जी। जी।
फिर उन्होंने आम सभा को संबोधित किया। फिर धमतरी भी गए, कुरूद होते हुए नयापारा राजिम होते हुए उन्होंने एक दौरा किया।
जी।
उसके बाद रायपुर में उन्होंने मौधापारा के आसपास कहीं एक हरिजन मंदिर का भी उद्घाटन किया था।
अच्छा।
जी, फिर वो बिलासपुर जाने के लिए निकले तो बलौदा बाजार गए, फिर सिमगा नांदघाट होते हुए बिलासपुर गए, बिलासपुर से वापस लौटे। और उनका आखिरी महत्वपूर्ण जो कार्यक्रम था वो रायपुर स्थित उस समय जो राजकुमारों का कॉलेज था, जिसको आज हम राजकुमार कॉलेज कहते हैं, वहां उनका एक व्याख्यान हुआ था।
जी। जी। जी।
और यह भी बड़ा रोचक था। इस तरह से पांच दिन महात्मा गांधी छत्तीसगढ़ के विभिन्न स्थानों पर गए और हर जगह जहां गांधी जाते थे वहां देखने हजारों लाखों लोगों की भीड़ उमड़ पड़ती थी, क्योंकि अब मोहनदास करमचंद गांधी नहीं थे, अब ये महात्मा गांधी थे।
जी। अब वो महात्मा बन चुके थे। क्या बात।
और उसी महात्मा गांधी अपने उस समाज की जिम्मेदारी को निर्वहन करने आए थे जो भारत के हमारे समाज की सबसे बड़ा दुर्गुण हम मान सकते हैं। तो ये जो अछूतों का भेद था उसको दूर करने के लिए।
शशांक जी, हम बात कर रहे हैं गांधी जी की जो दो यात्राएं हुई छत्तीसगढ़ में आजादी के आंदोलन के दौरान उनकी। मैं ये जानना चाहूंगा कि दोनों यात्राएं, चाहे वो उनकी पहली यात्रा दिसंबर 1920 में हो और या फिर जो दूसरी यात्रा नवंबर 1933 में दूसरी यात्रा काफी लंबी रही थी उनकी, लगभग पांच दिन की। इनका छत्तीसगढ़ के लिहाज से, इस पूरे इलाके के लिहाज से क्या ऐतिहासिक महत्व है?
मैं आपको बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ भले ही आज हम एक पिछड़ा हुआ प्रदेश कहते हैं, आज हमें उस आत्मगौरव और स्वाभिमान का बोध न हो, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि 19वीं शताब्दी के अंत से, बल्कि 1875 के बाद से अगर मैं कहूं तो छत्तीसगढ़ एक बेहद राजनीतिक तौर पर जागरूक, साहित्य और संस्कृति की दृष्टि से बेहद जागरूक क्षेत्र हुआ करता था।
जी। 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 अच्छा।
और इसीलिए हम उस समय कहते हैं कि माधवराव सप्रे पहला जो हिंदी का समाचार पत्र है वो यहाँ से प्रकाशित किए थे। और उस समय साहित्य के क्षेत्र में बड़े बड़े नाम, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जैसे नाम उस समय यहाँ हुआ करते थे।
जी।
गांधी के प्रथम प्रवास से लेकर गांधी के द्वितीय प्रवास के बीच में जो सबसे बड़ा राजनीतिक प्रभाव है कि छत्तीसगढ़ में एक राजनैतिक जागरूकता बढ़ी और बहुत बड़े बड़े नेता, मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि पंडित सुंदरलाल शर्मा, जो गांधी जी ने हरिजन उद्धार और हरिजनों के मंदिर प्रवेश का जो आंदोलन 1922 से शुरू किया, वो 1917-18 में राजिम के एक मंदिर में ही हरिजनों को, अछूतों को मंदिर प्रवेश करके शुरू कर चुके थे।
जी। जी।
और इसीलिए जब रायपुर में 1933 में आए महात्मा गांधी, तो उनको ये जानकारी हुई कि पंडित सुंदरलाल शर्मा तो पहले ही ये काम कर चुके हैं।
जी। जी। जी।
इसीलिए उन्होंने रायपुर की आम सभा में इस बात का उल्लेख किया कि पंडित सुंदरलाल शर्मा तो मुझसे पहले से ये काम कर रहे हैं और उम्र में भी मुझसे बड़े हैं, तो इस तरह से वो इस काम में तो मेरे से भी आगे हो गए।
जी।
तो सबसे बड़ा प्रभाव जो है गांधी का पड़ा वो राजनीतिक जागरूकता थी।
जी।
तो मुझे लगता है कि गांधी ने यहाँ की जनमानस को बहुत प्रभावित किया। गांधी ने केवल राजनीतिक क्षेत्र में नहीं, यहाँ के सामाजिक आर्थिक क्षेत्र में भी बहुत प्रभावित किया, क्योंकि गांधी जी बहुत लंबे समय तक वर्धा में रहे।
जी।
इसलिए छत्तीसगढ़ के अंदर में आपको वो भोलापन दिखेगा जो गांधी के अंदर में दिखता है, वो सादगी आपको यहाँ दिखाई देगी जो गांधी जिसकी कल्पना करते थे।
शशांक जी, जैसे अपने दूसरे प्रवास के दौरान छत्तीसगढ़ के गांधी जी लगभग पांच दिन यहाँ पर अलग अलग जगहों पर गए थे, तो ये बताइएगा हमारे श्रोताओं को कि वो कहाँ कहाँ ठहरे और कुछ रोचक संस्मरण उनके दूसरा प्रवास क्योंकि काफी लंबा था, कुछ बड़े रोचक किस्से होते हैं, घटनाएं होती हैं, उसके बारे में बताइए।
विकल्प जी, पांच दिन के प्रवास में ऐसा लगा जैसे मानो गांधी का दर्शन करने के लिए हुजूम लग गया हो। जहां पता चलता था कि गांधी आ रहे हैं, वहां हजारों लाखों, उस समय आबादी कितनी रही होगी छत्तीसगढ़ की, 1950 में छत्तीसगढ़ की आबादी ही पूरी पौन करोड़ थी।
जी। जी। जी।
अब आप सोचिए उससे और 20-30 साल पहले कितनी कम आबादी रही होगी, लेकिन रायपुर के एक समारोह में एक लाख से अधिक लोगों की भीड़ उमड़ जाना, और उस समय एक जिन्होंने इसको दर्ज किया है अपनी पुस्तक में, वो कहते हैं कि जब वो वहां पहुंचे, इतनी भीड़ कि गांधी को वहां से निकालना मुश्किल हो रहा था, तो एक दरवाजा तोड़ के पीछे से गांधी को निकाल कर ले जाना पड़ा।
जी। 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 जी।
और लोग उनको छूने, जैसे कोई अगर उनको छू नहीं पाता था तो वो गाड़ी, उनकी कार को ही छू लेते थे, तो ऐसा लगता था कि हमने गांधी को छू लिया।
जी। जी।
और गांधी के प्रति इतना आदर सम्मान। एक बात मैं और गांधी के बारे में बताना चाहता हूँ कि गांधी जी को लोग बहुत कुछ भेंट करते थे।
जी। हाँ, मैं यही जानना चाह रहा था। आपने कहा कि लोग काफी भेंट दिया करते थे, किस किस्म की भेंट हुआ करती थी और गांधी जी फिर उन भेंटों का क्या किया करते थे?
जी। देखिए, सबसे प्रमुख भेंट तो उनको पैसे की थैली दी जाती थी।
जी।
जो उन्होंने अछूतोद्धार के लिए कार्यक्रम शुरू किया था, उसके लिए चंदा इकट्ठा करने भी उनके इस यात्रा का एक मकसद था।
जी जी जी।
तो वहां से तो एक थैलियां लेते ही थे, लेकिन गांधी के प्रभाव में आके कोई अपनी अंगूठी उनको दान में दे देता था, कोई कुछ पोटली में कुछ दे देता था।
जी। जी।
एक बड़ी रोचक घटना है, जब वो धमतरी से लौट रहे थे तो अचानक रास्ते में एक पोटली उनकी कार में आकर गिर गई।
जी। जी। जी।
तो गांधी ने उसको उठाकर देखा तो उसके अंदर से कुछ चावल, सुपारी और हल्दी निकला।
जी। जी।
तो हम भी किसी व्यक्ति को सम्मान करने के लिए ये चीजें देते हैं, तो किसी एक महिला ने ये पोटली फेंक कर, क्योंकि मिल नहीं पाया तो पोटली फेंक दी।
जी। जी। जी।
तो गांधी ने उसको सहर्ष स्वीकार किया, कहा कि ये तो बहुत अच्छी भेंट है।
जी।
गांधी जी की एक और विशेषता थी, उनको जो भी भेंट मिलती, क्योंकि वो बिल्कुल भी वस्तु भौतिकता से बहुत दूर थे और उनका मूल उद्देश्य धन संग्रह करना था, तो उनको मिली कोई भी भेंट को वो नीलाम कर देते थे।
जी। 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 जी।
इस पोटली को वो जब नयापारा राजिम गए तो इस 101 रुपए में उन्होंने नीलाम कर दिया।
जी। जी।
ऐसे ही उनको एक अंगूठी मिली थी, पंद्रह रुपए उस समय कीमत थी अंगूठी की मौधापारा में, उसको भी उन्होंने पांच सौ रुपए में नीलाम कर दिया था।
मौधापारा में सभा जी। जी।
उनको पता था कि आंदोलन के लिए जो पैसे चाहिए वो किस रूप में लिए जा सकते थे।
जी। जी। जी।
तो ऐसे कई संस्करण आपको गांधी जी के बारे में छत्तीसगढ़ की यात्रा में उनके मिलेंगे।
उन्होंने यहाँ पर शशांक जी अपने छत्तीसगढ़ के द्वितीय प्रवास के दौरान राजकुमार कॉलेज में भी जो विद्यार्थी हैं उनको संबोधित किया था और वो भी उनका जो संबोधन है वो बड़ा ही चर्चित रहा था। क्या सीख दी थी उन्होंने उस समय विद्यार्थियों को?
विकल्प जी, मैं पहले तो इस राजकुमार कॉलेज के इस कार्यक्रम के बारे में आपको बताऊं तो ये वहां पर एक जो अंग्रेज प्रिंसिपल थे, उनको जब पता चला कि गांधी जी आए हुए हैं तो उनकी बड़ी इच्छा हुई कि गांधी को अपने कॉलेज के अंदर लेकर आए।
जी। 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 जी।
लेकिन आप देखिए, अंग्रेजों का शासन था और गांधी अंग्रेजों के विरोध में लगातार आंदोलन करते थे, तो वो जानते थे कि इस तरह का कार्यक्रम करूंगा तो उन प्रिंसिपल के खिलाफ में अनुशासनात्मक कार्रवाई भी हो सकती है।
जी। जी। जी जी।
यह रिस्क लेते हुए उन्होंने पंडित रविशंकर शुक्ल जी से आग्रह किया कि हमारे कॉलेज में आप लेकर आए। गांधी जी गए और वहां तो आप जानते हैं उस समय केवल जो राजा होते थे, रियासतें होती थी, उनके राजकुमार ही वहां पढ़ते थे।
जी।
तो उन्होंने राजकुमारों को संबोधित किया, लेकिन आप एक सामान्य व्यक्ति राजकुमारों को संबोधित करते हुए उन्होंने देश के प्रति जो राजकुमारों को पाठ पढ़ाना चाहिए था, एक स्वतंत्र भारत में रियासतों की क्या स्थिति होनी चाहिए, राजा का भारत के प्रति और भारत की जनता के प्रति किस प्रकार का भाव होना चाहिए, राजाओं के व्यवहार कैसे होने चाहिए, उसको लेकर बहुत दो टूक उन्होंने बातें कही थी।
जी। जी।
उन्होंने कहा था कि आप लोगों का रहन सहन जो है ना वो अंग्रेजों जैसा हो गया है।
जी।
अंग्रेजी में बोलते हैं, आप विदेशी भाषा का अनुसरण करते हैं और आप भारत के राजा कहलाते हैं।
जी।
राजा अगर अपनी प्रजा से उनकी भाषा में बातचीत ना कर सके तो वो राजा कैसा है? तो इसलिए उन्होंने सीख दी कि भाई आप भारत की भाषा को, जनता की भाषा को और हिंदी आपकी भाषा को सीखिए।
जी।
उन्होंने कहा था कि अंग्रेजों की बहुत सारी बुराइयों को हमारे राजकुमार और राजा बहुत आसानी से ले लेते हैं, जैसे मद्यपान करना, जुआ खेलना, घुड़दौड़ में हिस्सा लेना।
जी। जी।
उन्होंने उनको सख्ती से कहा था कि आपको ऐसी बीमारियों से बचना चाहिए।
जी।
तो उन्होंने स्वतंत्र भारत में इन राजाओं की क्या भूमिका हो, लोकतंत्र में इन राजाओं की आगामी क्या भूमिका हो, इस बारे में भावी राजाओं को ये सीख दी थी।
जी। जी। शशांक जी, एक किस्सा मैंने कहीं पे पढ़ा था कि दुर्ग में जो उनकी सभा हुई थी उस समय, उस जमाने में लगभग पचास हजार लोग जुटे थे।
जी।
और ऐसा भी कहीं मुझे पढ़ने में आया है कि गांधी जी ने पहली बार रिवॉल्विंग चेयर का इस्तेमाल अपनी दुर्ग की सभा में किया था और उनको बड़ी पसंद आई थी।
जी।
उसके बारे में थोड़ा सा श्रोताओं को बताइए।
जी, देखिए, जब वो दुर्ग पहुंचे तो घनश्याम सिंह गुप्त उस समय कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता हुआ करते थे, उन्होंने वो सारा आयोजन किया था।
जी। जी। जी।
लेकिन किसी को ये कल्पना नहीं थी कि पचास हजार लोग जो हैं वो उनका भाषण सुनने आ जाएंगे।
जी। जी।
तो माइक की कोई व्यवस्था नहीं थी।
जी।
तो पचास हजार लोगों को गांधी जी कैसे संबोधित करें?
जी।
तो उन्होंने एक रास्ता निकाला।
जी।
उन्होंने कहा कि भाई हम एक गोल घेरे में सबको बिठा देते हैं।
जी।
अच्छा, गांधी जी की आवाज जो थी वो बेहद बुलंद थी, कई मीटर दूर तक उनकी आवाज सुनाई देती थी।
जी।
तो अब समस्या ये थी कि वो एक तरफ अगर खड़े होकर भाषण देंगे, एक तरफ बैठ के देखेंगे तो दूसरी तरफ उनका चेहरा दिखाई नहीं देगा और हर कोई उनके चेहरे को देखने को लालायित था।
जी। जी। जी।
तब घनश्याम सिंह गुप्त जी ने एक रास्ता निकाला।
जी।
उन्होंने कहा कि एक रिवॉल्विंग चेयर हम ले आते हैं, वो चेयर में घूम घूम के आप भाषण दीजिए।
जी।
और गांधी जी उनके इस तरकीब से बेहद प्रसन्न हुए और उन्होंने आखिर में कहा भी कि गुप्ता तूने तो बहुत अच्छा तरकीब निकाला है।
जी।
बोले अब मैं इस तरकीब को भारत के दूसरे हिस्सों में भी आजमाऊंगा।
क्या बात है।
तो जो है एक नया आविष्कार कह लीजिए गांधी को देखने सुनने का उन्होंने किया था।
वैसे शशांक जी, एक बड़ा दिल को छू लेने वाला किस्सा है कि जब वो बिलासपुर के लिए कार से रवाना हुए थे तो नांद घाट के पास एक वृद्ध महिला उन्हें मिली थी और वृद्ध महिला ने इच्छा जताई कि वो उनके पैर धोना चाहती है।
जी।
इसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए।
जी, वो ऐसा है कि गांधी जी की का काफिला जब चलता था तो वो जनरली कहीं बीच में रुकते नहीं थे।
जी। जी।
लेकिन पता नहीं क्यों नांदघाट में एक बहुत वृद्ध महिला, गरीब महिला को उन्होंने जब देखा तो उन्होंने अपने आप ही गाड़ी रुकवा दी।
जी। जी।
तो वो मिलने के लिए लालायित हो गई। तो गांधी को देखकर उन्होंने कहा कि मैं आपका पैर धोना चाहती हूँ।
जी।
तो उन्होंने कहा कि भाई मैं पैर नहीं धोने दूंगा, और अगर धोगे तो मैं एक रुपया लूंगा आपसे।
जी। जी।
अब वो इतनी गरीब थी बेचारी।
अच्छा, उन्होंने मजाक में कहा था शायद ये।
नहीं, उन्होंने बाद में समझाया।
हाँ।
उन्होंने कहा कि मैं एक रुपया लूंगा।
जी।
तो अच्छा वो ये भी टेस्ट करना चाह रहे होंगे कि ये गंभीरता से मेरा सम्मान कर रही है या बस देखा देखी सम्मान कर रही है।
जी जी।
तो उन्होंने उससे रिक्वेस्ट किया, फिर उन्होंने कहा कि भाई मैं तो आपको ऐसे ही कह रहा था। उन्होंने फिर उनकी इच्छा पूरी की। और एक और बहुत अच्छा किस्सा है, वो गुजराती थे तो एक बार वो धमतरी गए थे तो धमतरी गए थे तो उनके साथ मीरा बेन भी थी।
जी। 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 जी।
मीरा बेन उनका व्यक्तिगत जो है देखभाल करती थी।
जी।
तो उन्होंने मीरा बेन को कहा कि भाई नापी बुला लो।
जी।
तो मीरा बेन बाहर आई और उन्होंने वहाँ पर जगताप जी करके एक नेता थे, उनको कहा कि भाई आप नापी बुला लो। हजारी लाल जी जैन उनके ड्राइवर हुआ करते थे, अपने धमतरी के ही थे।
जी। जी।
तो उनसे कहा कि जैन साहब, वो नापी बुला लो। अब यहाँ नापी कोई समझता नहीं था।
जी।
तो हड़कंप पहुँच गया कि गांधी जी को नापी चाहिए, ये नापी क्या है? तब उनको बताया गया, भाई नाई को बोलते हैं, आज वो हजामत बनवाना चाहते हैं, आप नाई बुलवा लो।
जी।
तो वो खोज के एक माखन करके एक नाई थे, उनको लेकर आए, उन्होंने खुशी खुशी उनको बनाया, वो पैसे से इनकार कर दिए कि मैं आपसे पैसे नहीं लूँगा।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने कहा, नहीं, आप ये पैसा लो, लेकिन इस पैसे का आप चारा खरीद के गायों को खिला दो। तो ये भाव सेम ऐसे ही रायपुर में भी हुआ था। रायपुर में भी एक नाई ने जब उनकी हजामत बनाई तो उन्होंने कहा कि मैं आपसे पैसे नहीं लूँगा, और वो तो अड़ गए।
जी। जी।
और आखिर में जो बाद में जो रोचक किस्से में हमको सुनने को मिलता है कि वो उनके बाल को बहुत लंबे समय तक सहेज के रखे थे।
हाँ। जी। शशांक जी, आपने बहुत ही रोचक अंदाज में गांधी जी के दोनों जो छत्तीसगढ़ प्रवास है उनके बारे में हमारे श्रोताओं को बताया और जब मैं सुन रहा था इस इंटरव्यू को आपके साथ कर रहा था तो मुझे खुद ऐसा लग रहा था कि शायद मैं उस दौर में पहुँच गया हूँ। हमारे श्रोताओं को भी ये महसूस हो रहा होगा, हम सब उस दौर के नहीं हैं, लेकिन आप हमें इतिहास के उस दौर में अपने शब्दों से, अपनी बातचीत से ले गए। बहुत बहुत धन्यवाद इतनी रोचक और इतने अच्छे साक्षात्कार के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद विकल्प जी। मुझे लगता है कि गांधी का दर्शन और विचार इस देश और दुनिया का भविष्य है। अगर हम उनकी 150वीं जयंती मनाते हुए उनके विचारों को अपनाएँ तो मुझे लगता है कि एक अच्छे समाज, अच्छे देश और एक अच्छी दुनिया की रचना करेंगे।
बिल्कुल सही कहा शशांक जी, एक बार पुनः आपका बहुत बहुत आभार।